Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को आपके समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे MCQ सीरिज previous year के दिए जा रहे हैं, इसका भी साथ साथ प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि यूएस ओपन टेनिस 2018 में कोच किए जाने के लिए, यानी कोचिंग का उल्लंघन किए जाने के लिए चेतावनी दिए जाने पर सेरेना विलियम्स पर कितनी राशि का जुर्माना लगाया गया था? तो कोचिंग का उल्लंघन पर इसको $4000 का इसको जुर्माना लगाया गया था। जैसे कि दोस्तों यूएस ओपन टेनिस 2018 में सेरेना विलियम्स पर कुल $17,000 राशि का जुर्माना लगाया गया था, जिसमें से सेरेना पर $10,000 का जुर्माना चेयर अंपायर से बहस करने पर लगाया गया था एंड $4,000 कोचिंग के उल्लंघन करने पर और $3,000 टेनिस रैकेट तोड़ने पर जुर्माना लगाया गया था। उल्लेखनीय बात यह है कि जापान की 20 वर्षीय टेनिस खिलाड़ी नाओमी ओसाका ने सेरेना को हराकर यूएस ओपन 2018 का खिताब जीता और सेरेना अपने 24वें ग्रैंड स्लैम खिताब को जीतने से चूक गई। जैसा कि दोस्तों टेनिस खेल में 4 ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट हर वर्ष आयोजित किए जाते हैं। तो सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विंबलडन ओपन, सबसे लास्ट में यूएस ओपन होता है। ठीक है, Australian Open and US Open ये दोनों हार्ड कोर्ट पर खेले जाते हैं and French Open clay court पर खेला जाता है and Wimbledon Open grass court पर खेला जाता है। एंड दोस्तों जो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है वो जनवरी माह में खेला जाता है एंड जो फ्रेंच ओपन होता है वो मई जून में एंड विंबलडन ओपन जुलाई अगस्त में एंड यूएस ओपन अगस्त सितंबर में खेला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्णम मल्लेश्वरी किस प्रांत से संबंध रखती हैं? जैसा कि आप सबको पता है आंध्र प्रदेश से ये संबंध रखती हैं। ठीक है, ये भारत की दोस्तों वेट लिफ्टर है, भारोत्तोलक खिलाड़ी हैं और इन्होंने 2000 सिडनी ओलंपिक में इन्होंने वेट लिफ्टिंग में यानी भारोत्तोलन में कांस्य पदक जीता था और किसी स्पर्धा में भारत की तरफ से कोई पदक जीतने वाली कर्णम मल्लेश्वरी पहली महिला है ओलंपिक में पदक जीतने वाली। ठीक है, एंड दोस्तों इन्हें 1995 में भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न प्रदान किया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, इसमें आपको सुमेलित करना है, जैसे कि ए है फ्लाइंग सिख। फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है दोस्तों? आप सबको पता है मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख कहा जाता है। ए का 2 हो जाएगा। ठीक है, and Indian Express, Indian Express किसे कहा जाता है दोस्तों? टेनिस के महान खिलाड़ी लिएंडर पेस और महेश भूपति को इंडियन एक्सप्रेस कहा जाता है, तो बी का 4 हो जाएगा। एंड पायोली एक्सप्रेस किसे कहा जाता है? तो पायोली एक्सप्रेस पीटी उषा को कहा जाता है, तो सी का 3 हो जाएगा। ठीक है, एंड मास्टर ब्लास्टर बोला जाता है सचिन तेंदुलकर को, तो डी का 1 हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो 2014 में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किस स्थान पर प्राचीन ग्लेडिएटर मुकाबला आयोजित होता था? तो किस स्थान पर होता था? रोम में होता था। ठीक है, ग्लेडिएटर मुकाबला प्राचीन रोमन साम्राज्य में मनोरंजन के लिए की जाने वाली सशस्त्र लड़ाकों की एक स्पर्धा थी, जिसका आयोजन रोम में किया जाता था। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे ऊंचा क्रिकेट मैदान कहां पर स्थित है दोस्तों? चैल भारत में। ठीक है, चैल भारत में स्थित है। विश्व का सबसे ऊंचा क्रिकेट मैदान चैल हिमाचल प्रदेश में स्थित है। यह समुद्र तल से 2444 मीटर यानी 8018 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यह मैदान 1893 ईस्वी में पटियाला के महाराजा भूपिंदर सिंह द्वारा निर्मित कराया गया था। वर्तमान में यह मैदान चैल मिलिट्री स्कूल और भारत सरकार के अधीन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक है? अफीम यानी ओपियम दोस्तों, ठीक है। तो कौन सा देश सबसे बड़ा उत्पादक है? अफगानिस्तान, जिससे हमारी नशीली दवाएं तैयार की जाती हैं, ठीक है, जैसे हीरोइन हो गया, इन सभी नशीली दवाओं का निर्माण किया जाता है, नारकोटिक्स तैयार किया जाता है, ठीक है, जो दर्दनाशक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरे विश्व में शारीरिक शिक्षा को माना जाता है, क्या माना जाता है? एक कला और विज्ञान दोनों माना जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। एंड दोस्तों शारीरिक शिक्षा मानवीय गतिविधियों का अध्ययन, अभ्यास और मूल्यांकन करने की कला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल नेल्सन कार्यनीति किस खेल से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? कुश्ती से। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। दोस्तों डबल नेल्सन कार्यनीति कुश्ती खेल से संबंधित है। इसमें एक खिलाड़ी दूसरे के पीठ की तरफ से अपने दोनों हाथ दूसरे खिलाड़ी के दोनों हाथों के नीचे से ऊपर की ओर उठाते हुए गर्दन के पीछे ले जाकर हथेलियों से लॉक बनाते हुए दबाव को बढ़ाता जाता है, जो दूसरे खिलाड़ी के लिए कष्टदायी होता है। यही होता है डबल नेल्सन कार्यनीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम राष्ट्रीय मैराथन दौड़ कहाँ आयोजित की गई थी? तो पुणे में आयोजित की गई थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। भारत की पहली राष्ट्रीय मैराथन दौड़ पुणे में वर्ष 1919 में आयोजित की गई थी। पुणे इंटरनेशनल मैराथन वर्ष पुणे इंटरनेशनल मैराथन वर्ष 1983 से प्रतिवर्ष आयोजित की जा रही है। ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धावक ट्रैक में दौड़ते समय मोड़ पर बाईं ओर क्यों झुकता है? इसका सही जवाब है अभिकेंद्रीय बल के कारण, यानी सेंट्रीपिटल फोर्स के कारण। जैसा कि दोस्तों केंद्राभिमुखी या अभिकेंद्रीय बल, जिसे सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं, यह वह शक्ति होती है जो एक वस्तु को वृत्तीय पथ में घुमाने के लिए जरूरी होता है तथा यह हमेशा वृत्तीय पथ के केंद्र की ओर निर्देशित होती है, सेंट्रीपिटल फोर्स।
और धावक ट्रैक में दौड़ते समय मोड़ पर बाईं ओर अभिकेंद्रीय बल के कारण झुकता है। ठीक है, सेंट्रीपिटल जो फोर्स होता है, अभिकेंद्रीय बल वृत्तीय पथ के केंद्र की ओर निर्देशित होती है, और वही जो सेंट्रीफ्यूगल बल होता है, अपकेंद्रीय बल होता है, वह केंद्र से बाहर की ओर निर्देशित होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्तर पर समग्र खेलों में चैंपियन के लिए मौलाना आजाद ट्रॉफी प्रदान की जाती है? तो दोस्तों मौलाना आजाद ट्रॉफी जो है वो विश्वविद्यालय के यानी वर्ष भर में सर्वश्रेष्ठ खेल प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को दिया जाता है। तो किस पे दिया जाता है? विश्वविद्यालय स्तर पर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा, यानी इसको शॉर्ट में माका ट्रॉफी भी बोला जाता है। ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। ठीक है, ये जो है 1956-57 में शुरुआत किया गया था। दोस्तों इसमें अब पहले 10 लाख रुपए दिया जाता था विजेता को, बट अब 15 लाख रुपए दिया जाता है ट्रॉफी व प्रमाण पत्र के साथ। प्रथम स्थान वाले को 15 लाख और दूसरे स्थान वाले को 7.5 लाख और तीसरे स्थान वाले को 4.5 लाख दिया जाता है। एंड दोस्तों अब तक में सबसे ज्यादा बार माका ट्रॉफी जीतने वाला विश्वविद्यालय है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर, अभी तक में 22 बार जीता है। ठीक है, एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खिलाड़ियों आप धन्य हैं, आप लड़ाई के मैदान को खेल के मैदान के रूप में बदल देते हैं, यानी घृणा के बदले प्यार बांटते हैं। यह कथन किसका है? तो जुआन एंटोनियो समारांच का है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा खिलाड़ी डोपिंग का दोषी नहीं है? Carl Lewis, Ben Johnson, Diego Maradona, ये तीनों के तीनों खिलाड़ी डोपिंग के दोषी हैं, बट इसमें रिक डेमोंट इसके दोषी नहीं है, डोपिंग के दोषी नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक बेकाबू कारक है जो एक व्यक्ति के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको ध्यान से सोच के उत्तर दीजिएगा कि कौन सा एक बेकाबू कारक है जो एक व्यक्ति के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। आहार, अनुवांशिकता, धूम्रपान, तनाव। क्या है दोस्तों, किस पे हमारा काबू नहीं है? तो अनुवांशिकता यानी हेरिडिटी पर हमारा काबू नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों अनुवांशिकता यानी हेरिडिटी जो है यह एक बेकाबू यानी अनियंत्रित कारक है।
जो एक व्यक्ति के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। अनुवांशिकता के अंतर्गत वे लक्षण आते हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी गुणों को हस्तांतरित करते हैं, जैसे कि हमारा शरीर, स्वभाव, शरीर रचना, स्वभाव, गति, वर्ण आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी का मुकाबला, कबूतरों को उड़ाने तथा जादूगरी जैसे खेलों को किस काल में बढ़ावा मिला था? तो यह मुसलमान काल में इसको बढ़ावा मिला था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल उपकरण क्रय करते समय किन बातों का विशेष महत्व है? तो दोस्तों आप कोई भी खेल उपकरण खरीदेंगे तो किन बातों का ध्यान रखेंगे? उसकी गुणवत्ता और आपके पास बजट कितना है उसके अनुसार देखेंगे और वह न्यायोचित होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा, गुणवत्ता, बजट के अनुसार एवं आदेश न्यायोचित हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 1959 में कुंजरू समिति का गठन किस लिए किया? तो दोस्तों किस लिए किया था इस कुंजरू समिति का गठन भारत सरकार ने? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, शारीरिक स्वास्थ्यता एवं चरित्र निर्माण आदि योजनाओं का परीक्षण करने के लिए इसको भारत सरकार ने बनाया था। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। एंड दोस्तों 1959 में पंडित हृदयनाथ कुंजरू की अध्यक्षता में नेशनल फिटनेस कोर की स्थापना की गई। इस समिति का कार्य देश भर की शारीरिक शिक्षा संस्थानों में चल रहे शारीरिक शिक्षा, मनोरंजन एवं अनुशासन संबंधी मूल्यवान योजनाओं का मूल्यांकन करना था। ठीक है, एंड दोस्तों जो कुंजरू समिति था ये एनसीसी की स्थापना पंडित हृदयनाथ कुंजरू के द्वारा ही किया गया था। ठीक है, एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजट क्या है? आय का विवरण है कि आय व्यय का संपूर्ण विवरण है कि आय व्यय का अनुमानित विवरण है? यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, संपूर्ण विवरण नहीं होगा, आय एवं व्यय का अनुमानित विवरण होगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। यानी दोस्तों किसी संस्था या सरकार के एक वर्ष की अनुमानित आय व्यय का लेखा जोखा बजट कहलाता है। सरकार का बजट अब केवल आय व्यय का विवरण मात्र नहीं होता, अपितु यह सरकार के क्रियाकलापों एवं नीतियों का विवरण भी होता है। ठीक है, सरकार की ही नहीं दोस्तों, किसी भी फील्ड में आप घर का ही लीजिए, चाहे स्कूल कॉलेज का लीजिए, चाहे विद्यालय का लीजिए, वहां पे आप किसी चीज का वर्ष में क्या क्या आय हुआ, क्या व्यय हुआ, इस सब का लेखा जोखा अनुमानित विवरण तैयार करेंगे, वही आपका बजट होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाराबती स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो बाराबती स्टेडियम कहाँ पे स्थित है दोस्तों? कटक उड़ीसा में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। एंड दोस्तों क्रिकेट से रिलेटेड भारत में प्रमुख स्टेडियम है Eden Garden Kolkata. Eden Garden कहाँ है? कोलकाता में है। वानखेड़े स्टेडियम कहाँ पे है? मुंबई में है। नेहरू स्टेडियम कहाँ है? इंदौर में है। फिरोज शाह कोटला कहाँ पे है? दिल्ली में है। चिन्ना स्वामी स्टेडियम कहाँ पे है? बंगलुरु में है। M.A. Chidambaram stadium कहाँ पे है? चेपक चेन्नई में है। ब्रेबॉर्न स्टेडियम कहाँ पे है? मुंबई में है। रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पे है? ग्वालियर में है। गुजरात स्टेडियम कहाँ पे है? अहमदाबाद है दोस्तों। जो गुजरात स्टेडियम का अब नाम बदल करके नरेंद्र मोदी स्टेडियम हो गया है और यह स्टेडियम जो है विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम हो गया है। इससे पहले सबसे बड़ा मेलबोर्न क्रिकेट क्लब था, ठीक है, MCC था, लेकिन अब वह दूसरा स्थान पर आ गया है। अब यह नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो है वह सबसे पहले स्थान पर है। एंड ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पे है? कानपुर में है। सवाई मानसिंह स्टेडियम है जयपुर में। इकाना स्टेडियम है लखनऊ में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे वीडियो बनाती रहूं। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।